नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका J D S tech all channel में। दोस्तों अगर आप एक यूट्यूबर हैं और आपने बहुत मेहनत करके आपने अपने यूट्यूब चैनल को मोनेटाइज करा लिया है और दोस्तों जब आपके एडसेंस में हंड्रेड डॉलर हो जाते हैं तब आपका पेमेंट बैंक अकाउंट में जाने के लिए एलिजिबल हो जाता है। लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको अपने गूगल एडसेंस में अपने बैंक अकाउंट को लिंक करना होता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आपको अपने गूगल एडसेंस में अपने बैंक अकाउंट को किस तरह से लिंक करना है, वो भी सही तरीके से। और दोस्तों आपको एक बात का ध्यान जरूर देना है कि दोस्तों आपका जो बैंक अकाउंट है, यानी आपका जिस भी बैंक में अकाउंट है उसका आपका एक स्विफ्ट कोड होना चाहिए। तो दोस्तों स्विफ्ट कोड के लिए आपको कैसे पता करना है, आपको सिंपली क्या करना है, अपने बैंक अकाउंट की शाखा में जाना है और दोस्तों वहां आपको बैंक के कर्मचारियों से या आप ब्रांच मैनेजर से डायरेक्ट जाके बात कर सकते हैं और उनसे आप शाखा का स्विफ्ट कोड मांग सकते हैं। और दोस्तों अगर वो कहे कि मेरी शाखा का कोई स्विफ्ट कोड नहीं है तो दोस्तों आप उस बैंक अकाउंट को अपने गूगल एडसेंस से लिंक नहीं कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों आप जानते हैं इंटरनेशनल पेमेंट के लिए स्विफ्ट कोड होना बहुत जरूरी है। तो दोस्तों ऐसी स्थिति में आपको दूसरे बैंक का अकाउंट लगाना होगा दोस्तों। तो दोस्तों बिना देर करे चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं अपने गूगल एडसेंस अकाउंट में आ चुका हूँ। तो यहाँ पे आपको एक एक्शन का बटन दिख सकता है। अगर आपको यहाँ एक कोई एक्शन का बटन नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, यहाँ ये पेमेंट लिखा हुआ है, आपको यहाँ आ जाना है। दोस्तों जो काम यहाँ एक्शन के बटन से होता है वही काम आपका पेमेंट यहाँ से भी हो सकता है। तो दोस्तों चिंता वाली बात नहीं है, अगर आपको एक्शन बटन नहीं मिलता है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको सिंपली क्या करना है, पेमेंट पे आ जाना है। जैसे ही आप पेमेंट पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ स्क्रॉल करके नीचे देख सकते हैं, यहाँ दोस्तों अभी मेरे क्या है तैंतीस डॉलर हुए, थर्टी थ्री डॉलर हुए हैं दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है ऐड पेमेंट मेथड। तो दोस्तों आपको सिंपली ऐड पेमेंट मेथड पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप ऐड पेमेंट मेथड पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ जो चीजें आपको लगने वाली हैं उसके लिए आ गया है। जैसे ये लिखा हुआ है बेनिफिशियरी I D, दोस्तों ये आपकी कंपलसरी नहीं है, अगर आप चाहें तो इसको नहीं भर सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों इसके बाद आपको सेकंड ऑप्शन मिलता है नेम ऑन बैंक अकाउंट, यानी जो आपको बैंक अकाउंट में जो भी आपका नेम है वो आपको यहाँ भरना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ नीचे लिखा हुआ है बैंक नेम, यानी आपका जो भी बैंक का नाम है वो आपको यहाँ सबमिट कर देना है। इसके बाद दोस्तों है I F S C code, तो दोस्तों यहाँ आपको अपनी शाखा का I F S C code भरना है। और दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है स्विफ्ट बी आई सी, दोस्तों ये वही स्विफ्ट कोड है जिसकी मैंने पहले चर्चा कर दी है। इसके बाद दोस्तों यहाँ आपको अकाउंट नंबर भरना है। इसके नीचे दोस्तों रीटाइप अकाउंट नंबर, यानी आपको दोबारा से यहाँ अकाउंट नंबर भर देना है। दोस्तों इसके बाद नीचे का आपका ये पहले से ही भरा होगा। और दोस्तों जब आप ये डिटेल भरेंगे तो आपको एक बात का ध्यान देना है, जो भी आपका बैंक अकाउंट में परफेक्ट नेम है आपको सेम उसी स्पेलिंग के साथ यहाँ भी आपको बैंक अकाउंट का नेम भरना है। तो दोस्तों मैं यहाँ अपना डिटेल भर दूंगा। तो दोस्तों यहाँ मैंने अपनी सारी डिटेल फिल कर ली है दोस्तों। इसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है।
और यहाँ सेव बटन है, इस पे आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। जैसे ही दोस्तों आप सेव बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं थोड़ी सी अपलोडिंग चल रही है, आपको टाइम लग सकता है, आपको वेट करना है, आपको यहाँ वहाँ क्लिक नहीं करना है। तो दोस्तों इस तरह से आप देख सकते हैं कि मेरा जो है बैंक अकाउंट यहाँ लिंक हो चुका है। अब इसके बाद दोस्तों जब मेरे अकाउंट में जो है हंड्रेड डॉलर हो जाएंगे तब अपने आप जो है मेरा बैंक में मनी ट्रांसफर हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आपने देखा कि आप भी अपने गूगल एडसेंस से अपने बैंक अकाउंट को कैसे लिंक कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल सेफ। I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।